इस प्रकार की text को हम Photoshop के अंदर कैसे create कर सकते हैं उसकी technique उसका process आज हम देखेंगे तो शुरू करते हैं सबसे पहले हम एक new canvas लेते हैं new canvas लेने के लिए हम short command control plus N या फिर आप menu बार में फाइल के अंदर जाए new यहाँ पर हम इस canvas को एक नाम दे देते हैं जो हमारी width रहाएगी वो 1920 pixels और जो height रहाएगी 1080 pixels और जो resolution हमने यहाँ पर रखना है वो 72 pixels per inch और जो color mode है आपका यहाँ पर RGB और 8-bit रहाएगा, background contents, white और simply आप यहाँ create में click कर दीजे, left click, वो उसके बाद जो next step है हमारा इस पूरे background का मुझे center point जाहिए, जिसकले background जो है हमार layer panel पे, इस background layer को मुझे unlock करना है, जिसके लिए मैं double click कर देता हूँ, इस background layer के उपर, जैसे double click करते हैं तो एक new layer का window अपने सामने open होते है, जिसमें name के आगर layer 0 दिखा रहे है, तो इसको आप rename कर सकते हैं या फिर आप simply OK में भी click कर सकते हैं, तो मैं यहाँ BG कर देता हूँ और OK में click कर देता हूँ, उसके बाद जो हमारा next step है, control plus T का हम यहाँ use करेंगे, और यह ruler की मदद से हम इसका center point define करेंगे, अगर यह ruler आपको यहाँ नहीं show हो रहे है, तो simply आप control plus R या फिर view में आप यहाँ से ruler को active कर सकते हैं, तो यह ruler हमारे सामने है इधर पे, तो ruler को top से हम ऐसे लेके आएंगे guideline को, और left से center point तक guideline को ऐसे लेके आएंगे, और simply यहाँ commit में आप यहाँ click कर दीजे, इसके बाद हमारा जो foreground color है, उसे हमें red करना है, और जो background color है वो हमें थोड़ा dark brown रखना है और हम gradient tool अब लेंगे, next step है हमारा gradient tool को select कीजे, जिसका short command G होता है, simply आ और यह पहला option जो आपको यहाँ visible हो रहे है, यहाँ पर click कीजे और ok, तो यह जो हमने foreground background color जो यहाँ define किया था, toolbox के जो हमारा panel है, तो यहाँ से gradient editor में first option मेंने select किया, और जो gradient type है, वो हम यहाँ radial रखेंगे, mode जो हमारा normal होना चाहिए, opacity 100, ditter, transparency, ok, reverse में ok नहीं करना है हमें, अब gradient tool हमारा select है, तो इसको center point में आप click कीजे, और center से right की तरफ ऐसे drag कीजे, तो यह हमारा background यहाँ create हो गया, अब इसके बाद जो हमारा next step है, text, अब हम यहाँ पर text type करेंगे, तो text को type करने के लिए हमारा text tool active होना चाहिए, जिसके हम simply T को दबा सकते हैं, या toolbox में आप simply य आपने canvas के उपक्लिक कीजे, जो भी contents आप यहाँ type करना चाहते हैं, वो लेख सकते हैं, तो यह text में यहाँ type किया diamonds, उसके बाद move tool को आप select कीजे, जिसका short command भी होता है, अब control A कीजिए, तो control A करते ही, यह हमें option bar में यह कुछ options यहाँ दिखा रहे है, तो जिसमें जो second number का option है, align vertical center, और align horizontal center, यहाँ पर click कर दीजे, तो यह जो पूरा text है, हमारा center align हो गया, उसके बाद यह जो हमने selection बनाया था, control A से, इसको D select करना है, जिसके हम control plus D का use करेंगे, अब यह text है, हमारा red color से visible हो रहे है, तो इस text का color हमें white करना है, तो simply text tool को दुबारा से active कीजे आप, और यह जो option बार में, यह जो red color का icon दिखा रहे है, आपको, change करने का option है, हमारा text का, यहाँ पर simply click कीजे, और यहाँ से white color कर दीजे, इसके जो next step है, हमारा move tool को select करें, और जो आपकी text layer है, इस text layer के उपर right click कीजे, convert to smart object, अब इसके बार next step है, हमारा जो foreground और background color है, इसे हमें black and white में लेकर आने, जिसके आप simply, या तो यहाँ पर click कर सकते हैं, या फिर simply keyboard में D को, letter D को आप दबा सकते हैं, तो यह हमारा foreground black color और background white color हो गया, इसके बाद हम filter में जाएंगे, यहाँ, filter के अंदर आप जाएंगे, और renders के अंदर हमें जाने, difference cloud, इसमें आपको click करने, तो इस बार हम filter gallery में जाएंगे, filter gallery में जाने के बाद, यहाँ पर हमें बहुत सारे options दिखा रहे हैं, जिसमें हमें distort के अंदर जाना है, और distort में glass, ग्लास में हम जाएंगे, और जो distortion है हमारा, हम यहाँ पर 18%, 18 value इसके लिए रहे हैं, smoothness हम यहाँ 1 रखेंगे, और texture जो type है उसम % रखता हूं, और simply आप यहाँ पर OK में क्लिक कर दीजे, तो यह हमारा text कुछ इस प्रकार से अभी create हो चुका है, इसके बाद जो हमारा next step रहेगा, हमें इस text को थोड़ा और राइट करना है, जिसके लिए मैं adjustment layer का यहाँ यूज करूँगा, जिसके लिए आप layer panel पे और option आपको left से right के और fourth वाला option है, यहाँ पर क्लिक कीजे, और curves, हम यहाँ पर curves adjustment का यूज करेंगे, तो curves में आप क्लिक कीजे, और उसके बाद text layer की brightness को बढ़ाने के लिए इस curve adjustment का हम यूज करके, top से ऐसा थोड़ा slider आप, right से left के और ऐसा बढ़ाएंगे, इसके बाद य जो छोटा सा आइकन आपको दिख रहा है, create clipping mask का, इसमें आप क्लिक कर दीजे, या फिर आप जो curve adjustment वाली layer हमारी बनी है, alt दबा कर, mouse का pointer यहाँ पर लेके आएंगे, तो यह छोटा सा आइकन आपको ऐसा दिखाएगा, simply यहाँ पर alt के साथ आप left क्लिक कर दीजे, तो यह clipping mask हो जाएगा, तो यह केवल हमारी text layer के ऊपर effect करेगा, देखे इसको on-off करके, इसकी visibility on-off करके भी आप देख सकते हैं, इसके बाद जो हमारा next step है, इसको यहाँ से बंद कर लेते हैं, text layer को select कीजिए, एफेक्स में जाना है हमें, एफेक्स में stroke, श्ट्रोक में हम जाएंगे, जो इसका size है, वह हम 8 pixels लेंगे, position जो हमारी रहेगी, center, इसको मैं 10 ले लेता हूँ यहाँ पर, और position center हम यहाँ ले लेते हैं, blend mode, normal, opacity 100 रखेंगे, fill type में हम यहाँ पर color रहते हैं by default, इसको आप gradient ले लेजे, उसके बाद gradient editor में आप simply यहाँ पर click कीजे ऐसे, और यह जो gear box है आपका, यहाँ पर click कीजे, metal option को आप क्या कीजे यहाँ पर click कीजे, append में आप यहाँ पर click कर दीजे, append में click करते ही, यह आपको steel के बहुत सारे effects यहाँ पर दिखाएगा gradient के, जिसमें हमें second last option जो है हमें bevel इसके उपर apply करने है, तो bevel में आप simply यहाँ click कीजे और इसे active कर दीजे, style हमारा यहाँ पर stroke emboss रहेगा, technique हमारी smooth रहेगी यहाँ और जो depth है इदा पर 880 हम ले रहे है, 850 ले लिजे, not an issue, यहाँ पर basically मैं 880 ले रहा हूँ, उसके बाद जो size है हमारा, वो 10 रहेगा इदा पर, direction up, softness 0 और यह जो value 90 इदा जो दिखा रहे हैं, इसको 120 कर देते हैं, और जो glossy contour है, simply आप यहाँ पर click कीजे, और इसमें आप जो options preset default बने हुए है, contour editor के अंदर, presets के अंदर, इसमें cone inverted, इस option को select कर लेजे, और simply OK में click कर दीजे, तो यह इस प्रकार से हमारा text reflection बनाना है, तो इसका reflection बनाने के लिए, हम अपनी यह text वाली layer जिसको हमने convert to smart object किया था, इसको simply आप Alt दबा कर, आपकी adjustment वाली जो layer है, उसके उपर ऐसे छोड़ दीजे, तो यह हमारा यहाँ पर उसके एक duplicate copy बन गई है, इसके बाद हमें क्या करना है, Ctrl T, OK में click कर दीजे, इसका anchor point है center पर, इसको आप simply यहाँ पर रखिया ऐसे, और right click कीजे इसके पर flip vertical, और double click कर दीजे, या commit transform में click कर दीजे, या फिर आप enter भी कर सकते हैं, यह हो गया, अब आप इसको थोड़ा zoom करके देखे, यह दोनों text के बीच में थोड़ी सी spacing है, तो इस spacing को दूर करने के हम keyboard में arrow key, अब arrow key के use करके, यह text को आपस में मिला सकते हैं, तो यह हमारा text यहाँ पर मिल गया, इसके बाद यह जो आपकी text वाली layer है, इस text वाली layer को आप left click दबा कर drag करके, background वाली layer के उपर रख दीजे, ऐसे, और इसको हम rename कर देते हैं, यह जो हमने reflection वाली layer बनाई थी, तो यह जो diamond copy यहाँ पर दिखा रहा है, इसके उपर आप double click कीजिए, reflection layer, अब इसके बाद एक काम आपको और छोटा सा करना है, reflection वाली layer select करके रखे, एफेक्स के अंदर जाए, blending option में click कीजिए यहाँ पर, blending option में आपको यह जो एदा पर एक option दिखा रहा है, layer mask hide effect, इसमें आप click कर दिजिए, okay में click कर दिजिए, और उसके बाद layer panel पे जो एफेक्स के बाजू में layer mask वाला option है, यहाँ पर click कीजिए, add layer mask, और हमारा foreground और background color white रहेगा, gradient tool को select कीजिए यहाँ पर, और gradient editor में यह जो पहला option रहेगा, आपका इसको select कीजिए, और जो हमारा gradient का जो type है इ इस टाइम, यहाँ पर click कीजिए, और इसको हम bottom से top की और ऐसे drag करेंगे, shift के साथ, तो यह जो हमारी reflection वाली layer है भी mask हो रही है यहाँ पर, और एक चीज का और धियान रखिए, जो mode है हम यहाँ पर multiply करेंगे, तो इसमें multiply option को आप select कर लीजिए, और उसके बाद धीरे धीरे इसे bottom से top की और ऐसे gradient tool को आपको चलाना है, लेकिन इस चीज के धियान रखिए कि आपका जो mask आपने layer mask लगाया था, यह layer mask थमने active होना चाहिए, अगर गलती से आप यहाँ पर आ गए, तो यह mask आपका काम नहीं करेगा, इस चीज के धियान रखिए कि यह active है और इसको हम bottom से top की और ऐसे drag करेंगे, जितनी हमारी requirement है, यह देखे, तो यह इस प्रकार से हमारा reflection मन गया, अब यह काफी मेरे को sharp दिख रहा है यहाँ पर, तो इसकी opacity कम करने के लिए, आप simply move tool को select कीजिए, और इसकी जो opacity है, reflection वाली layer की, आप यहाँ से कम कर सकते हैं, या फिर आप keyboard मे number pad का use करके भी इसकी opacity को कम कर सकते हैं, जैसे अगर मेरे को इसकी opacity 50% करनी है, तो simply आप keyboard में 5 को दबाएंगे, देखिए 5 को दबाते ही, यह आप देख सकते हैं, यहाँ पर opacity कितनी हो गई है, 50%, ठीक है, तो इसकी reflection value के लिए opacity मैंने 50% रखा है, या 70 भी आप रख सकते हैं, तो हम यहाँ पर 50 ले रहे हैं, तो यह हमारा reflection बन गया यहाँ पर, इसके बाद यह हमारा इधा पर यह text effect क्रेट हो चुका है, अब इसके बाद जो हमारा next step है, यह जो text है काफी bright दिख रहे है, तो इसकी brightness को थोड़ा और adjust करने के लिए, दुबारा once again में अपने adjustment layer में जो curves यहाँ create कर लिए, लेकिन यदि आपको इस प्रकार का effect किसी दूसरे text या दूसरे contents के उपर apply करना है, तो क्या दुबारे से हमें यह process करना पड़ेगा, नहीं, आप अपनी master layer जो है आपकी diamond वाली जिसे हमने convert to smart object किया था, इसको उपर simply आप double click किजिए, double click करते ही यह जो diamond जो हमारी master लिया थी, वो एक अलग से canvas में खुल जाएगी, text tool को आप select कीजिए, simply T का use कर सकते हैं, या toolbox में आप T को यहाँ से active कर सकते हैं, और आपनी text layer को select कीजिए, और यहाँ पर जो text है उसे change कर दीजिए, जो भी आप लिखना चाहते हैं, तो हम यहाँ पर text को change करते है यह हमने text को यहाँ type कर दिया, लेकर यह जो text है, मेरे canvas से बाहर जा रही है, तो इस canvas को मेरे को क्या करना पड़ेगा, reveal करना पड़ेगा, जिसके लिए हम image में जाएंगे, reveal all, यहाँ पर simply आप click कर दीजिए, तो यह जो थोड़ा बहुत हमारा text कट रहा था, वो canvas automatically उसके according set ह हो गया, आप यह text को हमने यहाँ पर reveal कि और text change कर दिया, इसके बाद जो हमारा next step है, इस canvas को आप बंद कीजिए यहाँ पर, तो यह आपको save क्लिए पूछेगा, तो simply आप yes कर दीजिए यहाँ पर, तो जैसे हमने यहाँ save में click किया, देखे यह text पूरा का पूरा यहाँ पर क्लिक किजिए और यहाँ पर आप you option को select करेंगे, यह option में आप इसके you की value को यहाँ से change कर सकते हैं, आपकी requirement के according, यह देखे, तो इस प्रकार से और यह guideline को hide करने के लिए आप simply control h का use कर सकते हैं, और control 0 से fit to screen आप कर सकते हैं, यदि आपको यह tutorial पसंद है, तो मेरे चैनल को जरू लाइक कीजिए और subscribe कीजिए और साथ साथ bell icon को भी press कीजिए, thank you friends for watching my video